हलो योट्यूब गुट मार्निंग सुब के दस बच चुके हैं और मैं आपको दिखा रही हूं मिर्ची के पौधे जी हाँ यह जो आप लाल मिर्ची देख रहे हैं इतने सारी आज मैं यह निकालने वाली हूं यह इधर मैंने निकाल ली है जो भी मैंने निकालने थी और यह चोटी टोकरी कम पढ़ गई तो मैं अपने शॉल में थोड़ी सी जो रही थी वो निकाल रही हूं जो भी मिर्ची पक गई थी रेड़ हो गई थी वो निकाल लिये मैंने अरी तो वैसी रह गई है थोड़ी सी इधर भी रखी थी मैंने और पहले मैंने सोचा था कि मैं इसके पौदी उखाड लेती हूं खतम तो हो गई है फिर मैंको लगा नहीं हरी मिर्च बहुत है तो फिर और इधर एक बाबा आ गय थे बाबा जी इंको मैंने 10 रुपीस दिए और चले गए ये देखिए इतनी सारी हरी और लाल मिर्च अब मैं इनको साफ करके अलग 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 रखूँगी हरी अलग करके रखूँगी और रेड़ जो होगी है उनको अलग रखूँगी मुझ पर ज्यादा ध्यान मत दीजिए मैं बहुत ज्यादा इंवॉल्फ हो चुकी हूँ काम करने में वाइ तो सेरियस मैंको लगा बहुत एजी काम है बट नहीं ये हो गया बहुत टाइम लगा इस काम को करने के लिए अब आप देख सकते हैं कितनी स्वंद शंद लग रही है न ये रेड वाली एक साइट रख्या मैंने और जो थूड़ी सी ग्रीन वाली थी वो मैंने दूसरी साइट रख्या इनको कुछ दिन सुखा करके जो रेड मिर्ट जोड़ा थी है उनका पाउडर बनाते है अब उनको लाल मिर्च पाउडर कहते है और हरी वाली एसी काम आजाती है कोई ऐसे खाताकाने के लिए एसी डालते हैं खाने में मैं आपको गाना काकर सुनाती है बताना मैं कैसा गात्या हूं लग जागले के फिर हसी रात हो ना हो शायद फिर इस जनम ले मुला कात्या हूं ना हो लग जागले बाई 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 अब वो काम करने के बाद मैं जारी हूं दादी की घर शाना की घर जारी हूं में कुछ काम है मतलब खाना बनाना है शाना की ममा घर पे नहीं हो दादी किसी काम से बाहर गए है मुझे उनकी घर खाना बनाना है और इधर देख लो को भी आलू और टमाटर रखे हैं और आज मैं पुलाव बनाऊंगी पुलाव पता है ना आपको क्या होता है हाँ तो अब मैंने कार्टिया दो बच गया है दिन के खाली को पर सोड़े में रखती है इधर मैंने चावल और नंधो के रखती है मैं इसको तर्टा लगा रहे हैं अपने इंडक्शन पर खाना बना रहे हैं क्योंके लपीजी खत्म होगी है बस जब तक कुलाव बनेगा हमारा सीटी आएगी तब तक मैं बाहर बैठी हो और बंदर देख रहे हूं इतने ज़्यादा बंदर होते हैं दो ना मैं तो डरी लगता है मैं अपनी स्टोरी सुनाओंगी किसी दिन आपको टाइम मिला तो बंदर वाली तब तक खाना भी बने गया है तो फिपी आगए है ये पुलाव बन गया देख लो देखी सकते हैं आप भी और मैं भी अब खाना बनाने के बाद मैं वापिस घर जा रही हूं घर जाके नहाती हूं अब मैं नहावी बिनी हूं और खाना खाके सो जाओंगी बाइ, बाइ, गुटनाइ